हेलो एवरीवन, तो यार इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Google AdSense approval kaise le सकते हैं 2023 में, बिल्कुल न्यू ट्रिक के साथ मैं बताऊंगा। क्योंकि कई लोग ये मुझे कमेंट करते हैं कि भाई मैंने तो खुद का आर्टिकल्स लिखा है, 30 आर्टिकल्स लिख लिया, 40 आर्टिकल्स लिख लिया, किसी किसी बंदे ने 50 आर्टिकल्स भी लिख दिया, फिर भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा है। लेकिन आज से मैं यहाँ पर अलग तरीका अपनाने वाला हूँ, अलग मैं ट्रिक बताने वाला हूँ, जिसकी वजह से adsense approval 100% आपको मिलेंगे और आपको ईजिली मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको रिजेक्टेड होंगे, एक दो बार रिजेक्टेड, कोई रिजेक्टेड नहीं होगा, एक बार में ही Google AdSense approval मिल जाएगा। और इस वीडियो को बनाने का मेरा खास मकसद यही है कि Instagram पर बहुत सारे मुझे मैसेज आ रहे थे कि भाई मैंने बहुत आर्टिकल्स लिखा, बिल्कुल यूनिक है, जो आपने आर्टिकल्स बताया था वैसा ही मैंने आर्टिकल्स लिखा, फिर भी एडसेंस अप्रूव क्यों नहीं कर रहे हैं। तो मैं बता देता हूँ कि मात्र 10 आर्टिकल्स में कैसे एडसेंस अप्रूव करवाने हैं। मैंने प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूँ, क्योंकि मैंने खुद करवाए हैं एक वेबसाइट में, 2 दिन पहले ही वेबसाइट वो अप्रूव हुआ है। तो मुझे अब आइडिया लग गया है कि अब adsense approval कैसे हो जाते हैं, 10 अभी आर्टिकल्स में भी कैसे आपको adsense approval हो जाते हैं। कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगा, उसको आपको ध्यान से देखनी है, उसके बाद आपको फॉलो करनी है अपनी वेबसाइट के ऊपर में। यहाँ पर गाइस देख सकते हो मैंने आपके लिए पीपीटी भी तैयार कर रखा है कि कैसे adsense approval करवाते हैं। और एक चीज मैं बता देता हूँ, जो भी लोग यहाँ पर दो वीडियो में बताऊंगा, पार्ट बाई पार्ट, ये पार्ट 1 रहेगा adsense approval के लिए और एक पार्ट 2 रहेगा, क्योंकि मैं आपको चाहता हूँ कि अच्छी तरह से समझाऊं ताकि Google AdSense approval लेने में आपको कोई भी इशू ना हो। आप में से काफी लोग ब्लॉगर पे ऊपर में है, वर्डप्रेस के ऊपर में है, फिर भी एडसेंस अप्रूव नहीं हो रहा है। तो यार मैं सिंपल सा ट्रिक बताने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हो Google AdSense approval 2023 में बताऊंगा, न्यू ट्रिक आपको बताऊंगा कि कैसे एडसेंस अप्रूव करवाते हैं। तो चलो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, कुछ कुछ पॉइंटें ऐसे होती हैं जो यहाँ पर कवर करना होता है, जरूरी होती है, और अपने वेबसाइट पर फॉलो नहीं करोगे तो एडसेंस अप्रूव कभी भी नहीं देगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लो, सभी लोग को मैं welcome करता हूँ। यहाँ पर मैं 5 पॉइंट्स बताऊंगा और पांचों पॉइंट को मैं एक्सप्लेन करूंगा अच्छी तरह से। अगर आप यहाँ पर रीड करके चले जाओगे तो आपको कुछ नहीं होने वाला है, एडसेंस अप्रूव भी नहीं मिलने वाले हैं। जानकारी के लिए बता दूं, मैं गाइस पॉइंट में बताने वाला हूँ, इसी को मैंने फॉलो किया था और एडसेंस अप्रूव करवाया था। और भी ज़्यादा पॉइंट्स हैं जो आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा, पार्ट 2 में बताऊंगा, पार्ट 1 और पार्ट 2 में ये वीडियो को कन्वर्ट करूंगा, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है तो लोग नहीं देखना पसंद करते हैं, इसीलिए मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ। तो 10 पोस्ट के अंदर में एडसेंस अप्रूव कैसे मिलेगा वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको एक सिंगल Niche के ऊपर में वर्क करना है। अब सिंगल Niche करने का मतलब ये हुआ कि अगर आपके वेबसाइट में अगर आपको यहाँ पर हेल्थ के बारे में नॉलेज है या फिर किसी भी तरह का फूड का Category बनाना चाहते हो तो उसके बारे में अभी आपको सिर्फ लिखना है। और आगे मैं बताऊंगा प्रैक्टिकल लेकर कि कैसे आपको लिखने होते हैं। और ऐसा नहीं है कि नॉर्मल आप कोई भी Niche चूज करो, जो यहाँ पर जैसे फाइनेंस चूज करो उस पर लिखे जा रहे हो लिखे जा रहे हो, तो यार 40 आर्टिकल्स क्या 60 भी आर्टिकल्स डालोगे फिर भी गूगल एडसेंस अप्रूव नहीं करेगा, क्योंकि उस तरह के पोस्ट आप लिखोगे तो उस तरह के पोस्ट में जितना सारे बहुत सारे हाई कंपटीशन है, बहुत सारे लोग ब्लॉगिंग पर आ रहे हैं, तो बहुत सारे पोस्ट उसमें हो जाएंगे, तो एडसेंस अप्रूव नहीं करता है, क्योंकि लो वैल्यू कंटेंट में वो कंसीडर किया जाता है। अब गाइस मैं सेकंड पॉइंट बताने वाला हूँ, आपको कॉर्नर स्टोन ब्लॉग पोस्ट लिखनी है। अब ये कैसे होती है वो मैं बता देता हूँ, क्योंकि मैंने बताया है कि आप लोगों को पढ़ कर अगर चले जाओगे यहाँ से रीड कर कर तो आपको कुछ नहीं होने वाला है, इसलिए मैं आपको हर चीज़ को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। सेकंड पॉइंट है कॉर्नर स्टोन ब्लॉग पोस्ट, इसी को मैंने अप्लाई किया था, यही सब जो फॉर्मूला होता है इसी को अप्लाई करना होता है, तब जाकर गूगल एडसेंस अप्रूव जल्दी कर देती है, वो भी 10 पोस्ट के अंदर में। तो ये मैंने समझा देता हूँ कि कॉर्नर स्पोर्ट ब्लॉग पोस्ट होती क्या है, कॉर्नर ब्लॉग पोस्ट होती क्या है, कैसे इसको यूज करनी होती है। तो सबसे पहले अगर आपको 10 आर्टिकल्स में एडसेंस अप्रूव करवानी है तो ये सारे जो मैंने 4 पॉइंट 5 पॉइंट लिख रखे हैं इसको अगर फॉलो करोगे ध्यान से देखकर तब जाकर एडसेंस अप्रूव करेगा। अब मैं बता देता हूँ कि होती क्या है। सबसे पहले देखोगे तो मिनिमम आपको 2000 वर्ड्स का एक आर्टिकल्स डालनी है। एक आर्टिकल्स की मैं बात कर रहा हूँ, ज़्यादा नहीं, 2000 वर्ड होनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप 5000 तक भी लिख सकते हो, लेकिन मिनिमम आपको 2000 वर्ड होनी चाहिए। चाहे तो आप काउंट करके भी डाल सकते हो, बहुत सारे टूल्स आती हैं जिसमें आपको ईजिली काउंट किया जा सकता है, तो आप काउंट करके डाल सकते हो। और यहाँ पर मैं बता दूँ पार्ट टू मैं तभी लाऊंगा जब इस वीडियो पर अच्छी रिस्पॉन्स मिलेगी, इसीलिए मैं बता दे रहा हूँ कम से कम आप लोग यहाँ पर 20 लाइक कीजिए और 10 कमेंट जरूर होनी चाहिए इस वीडियो में, तब जाके मैं पार्ट टू जरूर लाऊंगा जब भी आप वो कंप्लीट कर दोगे टारगेट मेरा। तो अब मैं सेकंड में बता देता हूँ फास्ट रैंकिंग होनी चाहिए, क्योंकि सेकंड पॉइंट होती क्या है जो फर्स्ट पॉइंट में रिलेटेड है। अगर आपने 2000 वर्ड का आर्टिकल्स डाल दिया तो फास्ट रैंक होगी। इसके कंपेयर में जैसे अगर कोई नॉर्मल आर्टिकल्स डाल रहे हैं, जैसे मैं डाल रहा हूँ दस आर्टिकल्स या पंद्रह आर्टिकल्स डाल रहा हूँ, तो अगर आपको यहाँ पर एक हज़ार वर्ड का डाल रहा हूँ तो उसका रैंक नहीं करेगा जब तक आपका यहाँ पर दो हज़ार वर्ड का है आर्टिकल्स वो जल्दी रैंक करेंगे। इसीलिए मैं सबको सजेस्ट करता हूँ कि दस अगर दस पोस्ट में एडसेंस अप्रूव करवाना चाहते हो तो अगर आपको यहाँ पर दो हज़ार वर्ड का मिनिमम आर्टिकल्स है तो आपको रैंक ज़्यादा जल्दी करनी चाहिए। अब जो थर्ड पॉइंट है कॉर्नर पोस्ट, जब भी आप डालते हो, जितने भी आप कॉर्नर पोस्ट डालते हो उसको डिटेल में एक्सप्लेन करो और यहाँ पर पूरी अच्छी तरह से हर एक इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करो। जैसे कि अगर आपने कॉर्नर पोस्ट में डाला है एक्सप्लेन अबाउट जंक फूड, तो जंक फूड के बारे में ये नहीं डाल दो कि यार दस प्रकार का जंक फूड होते हैं, उसके बारे में तो डालना ही है, और उससे भी ज़्यादा डालना है कि उस जंक फूड से खाने से क्या यहाँ पर डिजीज हो सकती है, कैसे उसको ट्रीटमेंट किया जा सकता है और कब हमें यहाँ पर जंक फूड को लेनी चाहिए, कब वहाँ पर मतलब हर चीज़ को एक्सप्लेन करना है, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ। और इतना नहीं है नॉर्मल जैसे वेबसाइट जैसे यहाँ पर होती क्या है, दस आर्टिकल्स लिख दिए, उसके बाद नॉर्मल आर्टिकल्स लिख दिए, उस तरह के आर्टिकल्स लिखने के बाद एडसेंस के लिए भेज रहे हो तो यार हमेशा रिजेक्टेड होंगे। लेकिन अगर कॉर्नर पोस्ट के ऊपर में आप जाओगे तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर पहले के मुताबिक जल्दी अप्रूवल होने का चांस है। मैंने भी करवाया है दस पोस्ट के अंडर में, इसीलिए मैं सभी लोग को बता रहा हूँ। अब जो फोर्थ पॉइंट है, देखो गेन मोर ट्रैफिक, ऐसा तो यहाँ पर मैं मैं गाइस आप लोग को अगर ब्लॉगिंग फील्ड में आए हो तो थोड़ा सा भी आप लोगों को नॉलेज होगा कि अगर फास्ट रैंक करेंगे, अगर एक या दो पेज पर नंबर पर रैंक कर जाएगी गूगल में तो यार उस पर ट्रैफिक तो जरूर आएंगे, ये तो होनी चाहिए। तो ट्रैफिक आपको ज़्यादा लाना पड़ेंगे और ट्रैफिक आएगी ही अगर यहाँ पर दो हज़ार वर्ड का आर्टिकल्स डालोगे और लो जो कीवर्ड होती है उस पर अगर आप आर्टिकल डालोगे। जो गाइस लास्ट पॉइंट है ग्रो योर वेबसाइट. अब इसमें होती क्या है, जैसे अगर मैं बता दिया दो हज़ार वर्ड का डालोगे तो यार हमेशा रैंक करेगी, उसमें यहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा आएंगे और एक्सप्लेन करोगे अच्छी तरह से डिटेल्स में तो यार बार बार विजिटर्स आने के लिए यहाँ पर बार बार आपके वेबसाइट पर विजिटर आएंगे तो यार उससे वेबसाइट भी रैंक होगी। तो यार ये रहा, यहाँ पर मैं बता दिया कॉर्नर ब्लॉग पोस्ट कैसे करते हैं और यहाँ पर ये मैं बता दिया कि इसमें कितनी पोस्ट लिखनी चाहिए, कैसे लिखनी चाहिए, कितनी वर्ड की होनी चाहिए, वो मैंने बता दिया हूँ। अब मैं बताता हूँ थर्ड पॉइंट के बारे में। तो यार आपने अगर दो पॉइंट सही से कर लिए तो यार थर्ड फोर्थ और फाइव पॉइंट आपको बहुत आसान लगेंगे अगर ये दोनों पॉइंट सही से कर लिए तो। अब मैं थर्ड पॉइंट में बताता हूँ nine other post related to corner blog post. अब इसमें होती क्या है, इसको ध्यान से समझ जाए, अगर ये पॉइंट किसी भी बंदा समझ जाएगा तो भाई उसको एडसेंस के लिए चुटकियों में हो जाएगा और यार हर एक वेबसाइट को एडसेंस अप्रूव करवा सकता है दो हज़ार इसमें। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ नौ ब्लॉग पोस्ट ऐसे लिखने हैं जो इसी से रिलेटेड हो। जैसे अगर आपने एक मैंने बताया था एक आर्टिकल्स आपको ऐसे लिखने हैं जो यहाँ पर कॉर्नर रेस्टोरेंट्स की तरह हो, ब्लॉग पोस्ट हो, यानी कि लेंदी हो। तो यार एक वर्ड में अगर मैं बता दूँ तो 2000 वर्ड का एक आर्टिकल्स डालनी है और वैसे डालनी है जो आपको पूरे अच्छी तरह से टॉपिक को कवर करनी है उसमें। बाकी का जो नौ आर्टिकल्स आपको डालनी है ऐसे रिलेटेड डालनी है जो कॉर्नर ब्लॉग पोस्ट से रिलेटेड होनी चाहिए। तो ये कैसे होगा वो मैं बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जैसे आपने आर्टिकल्स डाला है how to earn money online, तो यहाँ पर आपने दस तरीके बताए हैं, उसके बाद आपने वहाँ पर लीव कर दिया। तो यार दस तरीके आपने जो बताए हैं, दस में से जैसे आपने बताए होंगे एक यूट्यूब के बारे में, ब्लॉगिंग के बारे में, फाइनेंस के बारे में, उसके बाद आपने बताए होंगे मतलब दस तरीके अलग अलग बताए होंगे यहाँ पर फ्रीलांसिंग के बारे में, सोशल मीडिया के बारे में, उसके बाद आपने कंटेंट राइटर के बारे में कुछ भी आपने यहाँ पर दस आइडिया बताया है। अब दसों को करना क्या है, प्रत्येक टॉपिक को लो और एक एक आर्टिकल्स लिखो। जैसे अगर यूट्यूब के बारे में लिखा हो तो यूट्यूब को लो और यूट्यूब में आपको कैसे आप अर्न कर सकते हो, कैसे चैनल बना सकते हो, कैसे उसको ग्रो कर सकते हो, कैसे उस पर सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो, व्यूज कैसे ला सकते हो, उसके बाद टाइटल टेक्स्ट कैसे ला सक लगा सकते हो, उसके बाद यहाँ पर थंबनेल कैसे बना सकते हो, ये सब आपको लिखने हैं एक टॉपिक में। इसको बोलते हैं एक टॉपिक हो जाता है जो इसमें काउंट होगा नाइन आर्टिकल्स के अंदर में। अगर इस वाला पॉइंट जो भी बंदा समझ गया तो यार adsense approval होने के लिए उसको कहीं पर भी इधर उधर जाने की कोई जरूरत नहीं होगी। और उसी तरह से हर आर्टिकल्स को पब्लिक करनी है, मैंने अभी बता दिया, जैसे दस आर्टिकल्स के एक आपको लेंदी लगानी है और नाइन आर्टिकल्स ऐसे लिखने हैं जो उसी से रिलेटेड हो, जैसे यूट्यूब मैंने बता दिया। फिर फ्रीलांसिंग के बारे में बता सकते हो कि फ्रीलांसिंग क्या होती है। मैं एक आइडिया दे रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पर ये नहीं है कि यही वाला आर्टिकल्स आपको डालने हैं तो adsense approval हो जाएंगे, ये तो हाई कॉम्पिटिशन आर्टिकल्स है, तो आपको लो कॉम्पिटिशन आर्टिकल्स के साथ जानी चाहिए, तब जाकर adsense approval होंगे। तो यार ये नौ हूँ मैंने बता दिया। अगर आपने समझ नहीं अभी तक समझा तो यार फिर से वीडियो को प्रीव्यू करो और फिर से आप देखो इसी पॉइंट को मैंने कवर किया है। अब मैं फोर्थ पॉइंट बता देता हूँ, नौ पोस्ट ऐसे लिखने हैं, नाइन पोस्ट जो इंटरलिंकिंग का ईच अदर होनी चाहिए। अब ओबियसली बात है यार, अगर आपने एक लेंदी पोस्ट लिखा उसके बाद उसका सारा टॉपिक को कवर किया, उसी में आपने ये वाला नाइन आर्टिकल्स डाल दिया, तो यार आपस में आपको इंटरलिंकिंग करनी चाहिए। और इंटरलिंकिंग कैसे होती है अगर ये कमेंट करोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा या फिर कमेंट बॉक्स में इसका वीडियो मैं बता दूंगा। इंटरलिंकिंग होगा तो इससे क्या होगी, हर एक वेबसाइट में बहुत ट्रैफिक आएंगे। अगर कोई भी एक भी पोस्ट पर जैसे मैंने रैंक करवा दिया, ये वाला पोस्ट लेंदी पोस्ट आपने रैंक करवा दिया, तब जाकर बाकी पोस्ट में भी इस तरह से ट्रैफिक आएंगे। तो यार जो नौ पोस्ट है बाकी का रिमेनिंग नाइन पोस्ट है वो भी यहाँ पर रैंक करेगा, उस पर भी आपको ट्रैफिक मिलेगी। अब गाइस मैं फिफ्थ पॉइंट बताने वाला हूँ, लास्ट पॉइंट, उसके बाद मैं बताऊंगा कि और क्या क्या करना होता है adsense approval के लिए। तो फिफ्थ पॉइंट में है submit manually articles in search console. आपको अगर गूगल सर्च कंसोल में वेबसाइट को सबमिट नहीं करोगे तो यार गूगल को पता ही नहीं लगेगा कि आपका भी वेबसाइट पे जो इंटरनेट पर मौजूद है। तो यार एटलीस्ट आपको मैनुअली जाकर सबमिट करना है, ऐसा नहीं है सिर्फ आपको वेबसाइट का लिंक सबमिट कर दिया इंडेक्स होते जाए, नहीं भाई आपको मैनुअली जाकर सबमिट करनी पड़ेगी। सिर्फ आपको आर्टिकल्स जो भी लिखते हो उसका लिंक कॉपी करो, सर्च कंसोल में जाओ और ऊपर में यहाँ पर लिखा हुआ होता है इंस्पेक्शन, उसमें जाओ और यहाँ पर लिंक को पेस्ट करो और जाकर मैनुअली सबमिट करो, तब जाकर यहाँ पर प्रत्येक आर्टिकल्स को इंडेक्स होगा।
एटलीस्ट आपका आर्टिकल्स गूगल में रहेगा तो उसको ये भी पता लगेगा कि आपका भी आर्टिकल्स है, आपका भी वेबसाइट है जो गूगल में एग्जिट करते हैं। तो यार adsense approval होने में एक काफ़ी मदद करेगी, तो ये आपको करना ही करना होगा। अब जो गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके वेबसाइट में टेम्पलेट नहीं है तो यार वैसा टेम्पलेट को चूज करो जो adsense approval दिला सके। अगर वर्डप्रेस में अगर आप वेबसाइट बनाए हो तो जनरेट प्रेस का टेम्पलेट आती है, उसको यूज करो तो यार उसमें ईजिली एडसेंस अप्रूव करवा देती है। और अगर बहुत सारे लोग को ब्लॉगर पर ही वेबसाइट है तो यार मेरे चैनल पर जाओ और मैंने चैनल पर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं कि ब्लॉगर के टेम्पलेट के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा। हालांकि मैंने वर्डप्रेस के लिए बता रखे हैं, तो यार ये वाला वीडियो जाओ और देखो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में अप्रूवल हो जाएगा। लगभग डेढ़ हज़ार आदमियों ने इसको देख लिया, इस कमेंट भी देख सकते हो, इसके लिए मैं बता दे रहा हूँ।
बहुत सारे वीडियो को।
और मैं मैं बता देता हूँ, मैंने भी इस तरह का टेम्पलेट यूज किया था adsense approval होने के लिए, adsense approval मिल गई थी इसी टेम्पलेट इसी तरह का टेम्पलेट लगाने में। तो यार जाओ इसके बारे में आपको यहाँ पर देख सकते हो, मेरे चैनल पर जाओगे तो ये वीडियो आपको मिल जाएगी। अब जो गाइस मेरा यहाँ पर फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया। अब मैं सेकंड पार्ट में बताऊंगा कि आपको आर्टिकल्स कैसे लिखने होते हैं, टेम्पलेट को कौन सा टेम्पलेट आपके लिए बेस्ट रहेगा, ये तो मैंने बता दिया। लेकिन मैं ये बताऊंगा कि कौन सा टेम्पलेट में किस चीज़ को, जैसे सोशल मीडिया का बजट को लगाना है या नहीं लगाना है, किस बजट को लेआउट को कैसे यहाँ पर कस्टमाइज करते हैं वो भी मैं बताऊंगा। उसके बाद मैं बताऊंगा कि इमेजेज कहाँ से लानी है, इमेजेस को एडिट कैसे करना है, वो मैं लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कंटेंट कौन सी आपको चूज करनी चाहिए, वो आपको भी मैं बताऊंगा। मतलब बहुत सारे अभी बाकी हैं जो पार्ट टू में मैं आपको कवर कर लूँगा। तो यार आप लोग काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स दोगे इस वीडियो में, तब मैं पार्ट टू जल्द से जल्द आऊँगा। और यार जल्दी से आप लोग यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोज़ को लाइक नहीं किया हो तो भाई वीडियोज़ को लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।